टीवी यानि के ट्यूबर क्लोसिस एक वैस्ट विकमा हमारी है दुनिया भर में होने वाली मोतो के टोप दस कारणों में से एक है इसके परती लोगों को जागरुक करना बहुत ही आवशक है क्योंकि यह किड़नी रीड और मस्तिक्स पर भी काफी परभाव डालती है इसके प शेयरोग तपेदिक या ट्यूबर क्लोसिस फेपडो का एक गंभीर संकर्मन है जो एक जीवानों के कारण होता है जो खासने या छीकने पर हवा में छोड़ी गई छोटी बूंदों से फैलता है इसके कारण विस्व में काफी अधिक व्यक्तियों की मरत्ती हुई है लोगो ट्यूबर क्लोसिस जैसी खतरनाक बिमारी के प्रती जागरुख करने के लिए ही वर्ल्ड ट्यूबर क्लोसिस डे मनाया जाता है इस दिन लोगों को ट्यूबर क्लोसिस जैसी खतरनाक बिमारी के प्रती जागरुक करने के लिए बहुत से अभिहान चलाए जाते है ताकि लोग इस जानलेवा बिमारी के प्रती जागरुक हो सके इन अभिहान के अंतरगत लोगों को इस खतरनाख बिमारी के बारे में समझाया जाता है कि यह बिमारी कितनी खतरनाख होती है। विश्व शेयरोग दिवस मनाने की शुरुवात 24 मार्च 1982 को हुई थी। 24 मार्च के ही दिन डॉक्टर रोबर्ट कोच ने इसी दिन बैक्टिरियम यानि जीवानू माइको बैक्टिरियम ट्यूबर क्लोसिस की खोज की थी। 2023 में विश्व शेयरोग दिवस मनाने का थीम है हाँ हम टीबी खत्म कर सकते हैं यानि के यस वी कैन एंड टीबी।